Varun Sardesai इन इल्ज़ामों पर किस तरह से रिएक्ट करते हैं कि he is the gatekeeper of Matoshri, Uddhav Thackeray के क्लोज हैं और जब उद्धव Thackeray मुख्यमंत्री थे तब varun sardesai ही तय किया करते थे किसको एक्सेस मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, कौन सी डील होगी, कौन सी नहीं होगी। आपके अपोनेंट्स कह रहे हैं कि Thackeray के रिश्तेदार होने के चलते varun sardesai को टिकट मिल गया। खबरें चल रही थी कि varun sardesai को भी विधान परिषद में नामांकित किए जाने की तैयारी थी, लेकिन फिर बात बदल गई। Is that true? आपके जो opponent हैं zeeshan siddique, उन्होंने कहा कि वो अलायंस में थे, आप लोग उन्हें काम नहीं करने दे रहे थे, अनिल परब ने उन्हें धमकाया। जो रोल परेल और लालबाग के उग्र शिवसैनिक निभाते थे, वो रोल अब varun sardesai के लोग निभा रहे हैं। एक, एक लाल दस्ता सा है जो बिल्कुल, जिसको लगता है कि हमारे राजनीतिक विरोधियों में हमारे लिए खौफ होना चाहिए।
अगर मेरा खून ही शिवसैनिक का है तो कभी तो बाहर आएगा।
नमस्कार, मेरा नाम सौरभ द्विवेदी, ये महाराष्ट्र की lallantop की चुनाव यात्रा। हम इस वक्त मुंबई में हैं। विधानसभा सीट का नाम बांद्रा ईस्ट और candidate का नाम है varun sardesai, जो कि शिवसेना उद्धव बाला साहब Thackeray के candidate हैं। यहाँ पे पहले हम लोगों को बोलना पड़ता था शिवसेना, अब ये पिछले पाँच साल में आप लोगों ने महाराष्ट्र की राजनीति में इतना दाएं बाएं किया है सबने, दो NCP, दो शिवसेना, काम बहुत बढ़ा दिया है।
नहीं, मुझे लगता है कि टेक्निकली शिवसेना उद्धव बाला साहब Thackeray भले ही बोलना पड़े तो भी आप महाराष्ट्र में कहीं भी जाए और जब शिवसेना बोले तो लोगों को पता है, क्योंकि शिवसेना ये सिर्फ Thackeray जी की हो सकती है, ये किसी और की हो नहीं सकती।
हम्म, हम्म, हम्म,
ये लोगों को पता है और इसीलिए ये टेक्निकलिटीज़ ठीक है।
हम्म,
इलेक्शन आयोग में हमारा केस चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में हम लड़ रहे हैं, उसका आज नहीं तो कल जब कभी उसका रिजल्ट आएगा ये मामला ख़त्म हो जाएगा।
हम्म। अच्छा, आपने कहा शिवसेना Thackeray की हो सकती है, आपके अपोनेंट्स कह रहे हैं कि बात तो ठीक है, Thackeray की हो सकती है, इसीलिए Thackeray के रिश्तेदार होने के चलते varun sardesai को टिकट मिल गया।
ये कैसा है कि ये जो आरोप है ये मैं सही मानता अगर मैं छः महीने पहले राजनीति में आता या फिर मैं खुद का कोई बिजनेस चलाता होता, खुद की नौकरी करता होगा, खुद के प्राइवेट लाइफ में बिजी होता और वन फाइन डे मुझे लगता कि नहीं अब चुनाव लड़ने, और मैं चुनाव लड़ने आ जाता।
हम्म, जी। हम्म, हम्म,
पिछले चौदह साल से मैं शिवसेना युवा सेना के संगठन में जुड़ा हूँ।
ओके।
मैं एक संगठन वाला आदमी हूँ।
हम्म,
मैं जब मेरे कॉलेज के फर्स्ट ईयर में था तब मैंने मैं दत्ता मेघे कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग नवी मुंबई में सिविल इंजीनियरिंग पढ़ता था।
कहाँ पे थे, किस कॉलेज में आप? जी।
जब मैं फर्स्ट ईयर में था, फर्स्ट ईयर में वहाँ के स्टूडेंट इश्यूज़ को लेके मैंने आवाज़ उठाई, मैंने आंदोलन किया और युवा सेना तभी नई नई बनी थी।
हम्म,
मैं युवा सेना का कॉलेज यूनिट प्रेसिडेंट बना।
हम्म।
वहाँ से लेकर मैंने कम से कम 25-30 जगह पर कॉलेज पर जाकर आंदोलन किए। वहाँ पर जो यूनिट बनते हैं, आपके दिल्ली में भी बाहर बोर्ड लगे हुए देखे हैं मैंने अलग अलग स्टूडेंट यूनियंस के।
जी।
वैसे हमने युवा सेना की जो स्टूडेंट विंग थी उसके उसका यूनियन बनाए, उसके मसले हमने सॉल्व किए और वैसे कर कर के बाद में मुझे दो तालुके की युवा सेना संगठन की जिम्मेदारी दी गई, बाद में एक ज़िले की दी गई और 2010 से लेके आठ साल बाद 2018 में मुझे युवा सेना का सचिव बनाया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
2018 से युवा सेना का स...
आपके पहले आदित्य थे।
नहीं, वो अध्यक्ष है, वो अध्यक्ष है, वो अभी भी अध्यक्ष है।
हम्म। हम्म। हम्म।
2010 से वो अध्यक्ष है। मुझे 18 में सचिव बना दिया गया। तब से लेकर अब तक मुझे लगता है लाइमलाइट में 2018 में जब मुझे सचिव बनाया गया तब से थोड़ा लाइमलाइट में फोर फ्रंट में आके मैं काम करने लगा।
हम्म।
और तब उसके बाद तो मुझे लगता है महाराष्ट्र के जो छत्तीस जिले हैं उसमें हर एक तालुके में एक नहीं दो नहीं कम से कम तीन बार मैं गया हूँ।
हम्म। हम्म।
शिवसेना के उम्मीदवार वो ग्राम पंचायत के लिए खड़े हो या लोकसभा के लिए खड़े हो, उनके लिए मैंने जाके कैंपेन किया है, उनके लिए मैंने जाके काम किया है।
हम्म। हम्म।
मैंने पार्टी का सोशल मीडिया चार साल संभाला है।
हम्म।
2019 के लोकसभा में मैं शिवसेना का स्टार कैंपेनर था।
हम्म। ये आपने अपने पैम्फलेट में भी मेंशन किया है, ये जो यहाँ पे रखे हुए हैं।
मैंने लोगों के सामने मैंने लोगों के सामने जाके जी मैंने लोगों के सामने जाके भाषण दिए हैं।
जी।
मैंने जो शिवसैनिक का डीएनए है उसकी तरह रास्ते पर उतर के आक्रामक आंदोलन किए हैं।
जी। हम्म।
मैं पार्टी के लिए डेटा और एनालिसिस का काम देखता हूँ क्योंकि मैं इंजीनियर हूँ।
हम्म।
तो पार्टी संगठन बढ़ाने के लिए, मजबूत करने के लिए जो जो करना पड़ता है वो वो मैं सब करता हूँ। और इसीलिए सारे शिवसैनिकों को भी पता है कि मैं किस तरीके से काम करता हूँ और मेरे विरोधकों को भी पता है।
हम्म।
मुझे ये पता था कि मुझ पर अगर कई आरोप लग सकते हैं तो उसमें से एक आरोप यही होगा कि तुझे क्या इस वजह से टिकट मिली क्या, इसीलिए मैंने खुद का सीवी बनवाया।
कि रश्मि Thackeray जी आपकी मौसी हैं।
जी है, और उसमें उसमें गलत क्या है?
हम्म।
अगर मुझे कल, मैं फिर एक बार कहता हूँ, कल मैं राजनीति में आता, जैसे कोई एमएलए और एमपी के बेटे बेटी आती है और वन फाइन डे इलेक्शन लड़ते और हार जीत कुछ भी हो उसके बाद they go back to our private life, तो बात अलग है।
हम्म।
मेरी ये जो पूरी जर्नी है यहाँ के लोगों ने देखी है, मेरे विरोधकों ने भी देखी है, मीडिया ने उसको कवरेज दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरा आप सोशल मीडिया देख ले तो पिछले पंद्रह साल के आपको सारे फोटोज़ मिल जाएंगे, आप स्क्रॉल करके देख ले, यूट्यूब पे जाके देख ले तो सात आठ साल पहले भी भाषण भले ही थोड़े से।
तो जब आप कोलंबिया यूनिवर्सिटी में थे तब भी स्टूडेंट पॉलिटिक्स में थे?
मैं 2014 I so I did my masters और 2014 में आई ग्रेजुएटेड।
You are doing your masters there.
तभी लोकसभा के चुनाव में मैंने यहाँ पे काम किया and then I had got an admit into from Columbia और उसके बाद हमारे विधानसभा के चुनाव थे।
Hmm. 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 जी।
सो, मुझे I was young, I wanted to stay back and continue working for Shiv Sena, but like I think every middle class Indian family, my parents told me कि बेटा तू पहले तेरा पढ़ाई इंजीनियरिंग पूरी कर ले, पढ़ाई पूरी कर ले, उसके बाद तुझे लाइफ में जो करना है वो कर।
hmm. हम्म।
And my party seniors also told me कि यार इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी से तुझे एडमिट मिला है, Why don't you finish your studies and then if you still like being in politics then you can continue. So I went there और वहाँ पे जाके I graduated in a year, then I was working for a year and I was that time also I was trying to work on party social media. Then I got back, I joined my father's business, but uh, वो करते करते मुझे समझ गया कि मेरा पैशन इसमें ज़्यादा है। इसमें I found a good niche जिसमें मैं अच्छी तरह कंट्रीब्यूट कर पाया, लोगों का मुझे एक्सेप्टेंस बहुत अच्छा मिला और मुझे पार्टी ने भी अलग अलग जिम्मेदारियाँ दी। पालघर की बाईपोल थी, मुझे वहाँ पर बीस दिन के लिए भेजा, वहाँ पर I could deliver well. University के दो चुनाव हुए, उसमें से दस में से दस सीटें हम जीत पाए मुंबई यूनिवर्सिटी के सेनेट के।
सेनेट की।
वो सेनेट जीते, उसके बाद मुझे और बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्टी लीडरशिप देने लगी। जब जब रिस्पॉन्सिबिलिटी दी तब तक मैंने पूरी कोशिश की कि मैं डिलीवर कर पाऊँ, रिजल्ट्स भी मिले, party could see the results. उसके बाद मुझे एक के बाद एक और last year I was also appointed as the Shiv Sena party secretary, which was a big achievement कि जो आदमी संगठन का काम करता है उसके दिल में यही ख्वाहिश होती है कि कभी ना कभी पार्टी का नेता बनूं, पार्टी का सचिव बनूं।
hmm.
नेता तो ठीक है बट सचिव तो बन पाया, मेरे लिए एक खुशी की बात है।
जी। यहीं पे लोग फिर वरुण पूछने लगते हैं कि 32 साल के और कितने पार्टी सेक्रेटरी हैं, और यहीं पे वो आपके फैमिली लिंक और प्रॉक्सिमिटी की बात ठहराते हैं।
नहीं, मैं ये मैं नहीं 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 मैं यही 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 मैं बताना चाहता हूँ कि मैं बत्तीसवें साल पे पार्टी का सेक्रेटरी बना, बट और एक सुप्रदा करके हमारी ये है, she she became the party secretary at thirty six.
हम्म।
Sainath Durge करके मेरे एक कलीग है, he became the party secretary at thirty seven.
Hmm.
The party decided जब चालीस लोग हमारे पार्टी को छोड़ के चले गए,
So outside Thackeray you must be the youngest,
outside Thackeray, yes I am, I am, but there is nothing wrong in it.
that's what they are trying to point out. एक चीज ये भी कही जाती है Varun ji.
I mean see, अगर मेरे पॉलिटिकल परफॉर्मेंस में कुछ खामियां हो, if I have not been able to deliver whatever responsibilities the party has allocated me, अगर मैं
हम्म। हम्म। Do you feel कि आपको सिर्फ इसी एक बिना पे कॉर्नर किया जाता है कि आप Thackeray फैमिली के रिश्तेदार हैं आपके अपोनेंट्स के द्वारा?
नहीं, मुझे कोई नहीं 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 नहीं, नहीं मुझे नहीं नहीं sir, I think I I think this is a blessing कि this is the only thing they can talk about me, whereas I have so much to talk about my whole journey, all the elections that I worked for.
hmm. hmm.
अभी जो आपने महाराष्ट्र की खिचड़ी के बारे में जो बात किया, उसके वजह से जो अभी हमारे सामने खड़े हैं वो कोई ना कोई टाइम पे हमारे साथ थे।
जी। हम्म।
और मैंने नहीं, जीशान नहीं, मैं bjp, शिंदे सेना, इन सब की बात कर रहा हूँ।
आप zeeshan siddique की बात कर रहे हैं? अच्छा, मुझे लगा कि you are talking about Bandra East.
नहीं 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 नहीं, मैं इन जनरल इन सबके साथ मैंने काम किया है ना, in some or the other capacity, and not in the last two years, maybe seven years ago, six years ago.
When did you first meet Devendra Fadnavis?
I met him twenty sixteen.
And क्या थे आपके ऑब्जर्वेशन उनके बारे में? How is he as a leader?
नहीं, अच्छे थे, अच्छे थे, क्योंकि in fact I worked very closely with him during twenty nineteen General Assembly elections because we are fighting in alliance.
General elections, not assembly.
Assembly election, sorry, assembly, assembly भी, असेंबली हम लोग साथ में लड़े, जनरल भी लड़े, बाद में हम अलग हुए।
हाँ, असेंबली भी 19 तो साथ लड़े, बाद में अलग हुए नतीजे आने के बाद।
तो between general elections and assembly elections I worked very closely with him क्योंकि I was assisting a few Shiv Sena senior leaders.
क्या सीखा devendra fadnavis से?
नहीं, देखिए क्या है कि I was what I was 24 25, तो मैंने कभी ये सियासत वाली राजनीति देखी नहीं थी।
हम्म Okay.
I was always an organisational guy.
हम्म।
मैं जब मेरे सीनियर्स को असिस्ट करता था तब मैंने फर्स्ट टाइम देखा कि चीफ मिनिस्टर काम कैसे होता है और किस तरीके से ये होती है।
हम्म।
अभी कई चीज़ें मैं कैमरे पे बता नहीं सकता, but it was a good experience, ऐसे कुछ है नहीं। बाद में हमारे पार्टी के डिफरेंसेस हो गए, हमने दो अलग-अलग राह चुन ली।
हम्म। हम्म।
और मेरे, मेरा ये खुद का मानना है कि अब भी मैं जब चुनाव लड़ रहा हूँ, मेरे सामने आज जीशान खड़ा है, मैं कभी भी उस पर कोई प्राइवेट या पर्सनल लाइफ पे टिप्पणी नहीं करता। वैसे मैं bjp पे कभी करूँगा नहीं। पब्लिक पॉलिसी अगर मुझे उनकी सही नहीं लगी, पॉलिटिक्स की ओर पे सही नहीं लगी, तो मैं उस पर ज़रूर बात करूँगा।
इसलिए भी आपको बोलना पड़ रहा है क्या, क्योंकि बांद्रा ईस्ट में आप चाह रहे हैं कि bjp का कार्डर आपके साथ आ जाए, जो zeeshan siddique से?
नहीं, आप, आप, आप देखिए, बांद्रा ईस्ट का जो डेमोग्राफिक है वो थोड़ा अलग है।
जी।
बांद्रा ईस्ट के लोग ये मातोश्री पर, shivsena पर प्यार करने वाले लोग हैं। 2019 में हमने candidate चेंज किया, हमारे जो तभी के इनकम्बेंट एमएलए थे वो अपक्ष लड़ गए, वो निर्दलीय लड़ गए, इंडिपेंडेंट लड़ गए, और उनके और हमारे, हाँ, उनके और हमारे वोट स्प्लिट के बीच में zeeshan siddique 5000 से निकल गए।
आप तृप्ति सावंत की बात कर रहे हैं। हम्म।
इस बार वो स्थिति नहीं है।
तो ये रॉन्ग कॉल कैसे हो गई टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में?
नहीं, देखिए ये पॉलिटिक्स है।
अनिल परब ने गलत candidate की पैरवी कर दी।
नहीं, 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 ये, ये, ये गलत है। हमने जिनको candidate दिया वो हमारे मेयर थे।
हम्म।
अभी sadly he is no longer with us, he passed away during Covid और I think last year, but he was a very nice guy. वो भी एक ग्राउंड से ऊपर आए हुए शिवसैनिक थे, 5 या 6 टर्म के नगर सेवक थे। Back then see these things happen across.
But there must be a very solid reason कि किसी सिटिंग एमएलए का टिकट काटा जाए,
नहीं, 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 बट ये तो मुझे लगता है हर एक जगह पर होता है, हर एक पार्टी में होता है।
क्योंकि तृप्ति सावंत सब जगह यही कहती घूम रही कि मेरी गलती क्या थी, मैं, मेरे पति बाला सावंत सब डाई हार्ड शिव सैनिक, पूरी जिंदगी बाला साहेब की सेवा में गुजार दी shivsena की।
नहीं, नहीं, क्या नहीं, ठीक है ना, ठीक है। दो, दो, दो हज़ार उन्नीस में यही सब कहकर उन्होंने जो वोट लिए वोट लिए।
हम्म।
अब 2019 से 2024 तक she was away from public life.
हम्म।
उन्होंने कोविड में कुछ काम नहीं किया।
हम्म।
Then she joined BJP.
हम्म।
BJP में जाकर उनके साथ जो 2019 में काडर था वो काडर सब हमारे साथ जुड़ गया, क्योंकि उनको समझ गए कि अरे हम आपस में भिड़ गए और यहाँ पर कोई किसी और पार्टी का झंडा आ गया।
हम्म। हम्म।
That's why all of them came back. और few of them joined other parties, but no one stayed with her.
हम्म।
Now she is suddenly joined MNS. So in a span of 5 years, वो पहले shivsena में थी, फिर अपक्ष थी, फिर bjp और फिर एमएनएस।
हम्म।
लोगों को ये पसंद नहीं आता। People don't like such turn coats, especially who turn their coat so fast.
हम्म।
तो I don't, I don't see that as a factor. मैं मेरा काम लोगों तक लेके जा रहा हूँ और मैं वापस वापस यही बताना चाहता हूँ कि वांद्रे पूर्व ये मातोश्री पर shivsena पर प्यार करने वाले लोग हैं।
हम्म।
यहाँ पर shivsena के खुद के ढेर सारे वोट हैं। 2017 में बीएमसी के चुनाव सब पार्टीज अलग-अलग लड़ी, तब 7 में से 6 सीटें हम जीते, यहाँ पे जो कॉरपोरेशन के वार्ड आते हैं।
यहाँ का जो बहरामपाड़ा है, जो फुल्ली मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है, वहाँ पर भी Shiv Sena के ऑफिशियल सिंबल पे हमारा आदमी जीता है।
हम्म। हम्म।
यहाँ यहाँ मतलब हम mva के साथ है वो तो अलग बात है, mva, mva के साथ आने से पहले भी यहाँ की मुस्लिम कम्युनिटी का बहुत ही अच्छा नाता मातोश्री से है, Shiv Sena से है, और इसीलिए I am very confident.
हम्म। पर ये कभी आपको एक जिच लगती है कि Shiv Sena हिंदुत्व वाली पार्टी, बाला साहब Thackeray बड़े जोश व खरोश में और स्वीकारोक्ति के साथ कहा करते थे कि हमारे शिवसैनिकों ने जाके अयोध्या में बाबरी मस्जिद गिराई। अब आप एक ऐसे अलायंस में हैं जिसमें कांग्रेस है, जिसमें NCP sharad pawar है, जिनके लिए बहुत ज़रूरी है कि माइनॉरिटी वोट उनके साथ रहे, तो ये किस्म की डायलमा, डाइकॉटमी।
नहीं, अभी, अभी देखिए क्या है कि हमारे जो नेता है उद्धव Thackeray साहब, वो जब सीएम बने तो अब ये कई सारे सवाल हमारे ऑपोजिशन ने हम पर उठाए थे, पर वो जब ढाई साल सीएम थे तभी ही बराबर उसमें से दो साल तो कोविड का टाइम था, और कोविड के टाइम उन्होंने, he was such a good administrator that people from all communities, all religions, they hailed him, they loved him, which is why हमारा एक्सेप्टेंस ये अक्रॉस कम्युनिटीज़ हो गया।
हम्म। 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 hmm.
आज भी मैं कल ही मेरी प्रचार फेरी ये बहरामपाड़ा में थी, नौपाड़ा में थी, लोग खुद ब खुद बोल रहे थे कि उद्धव साहब ने जो कोविड में काम किया है ये हम कभी भूलेंगे नहीं।
हम्म।
जब लोगों को बेड चाहिए थे, जब लोगों को ऑक्सीजन चाहिए था, जब यहाँ पे हमने सबसे ज़्यादा ऑन फील्ड जो हॉस्पिटल्स खड़े किए, तब हमने कभी देखा नहीं कि आदमी हिंदू है कि मुस्लिम है या सिख है या क्रिश्चियन है या बौद्ध है, सबको, सबको जो जो सर्विसेज गवर्नमेंट की ओर से चाहिए थी वो दी गई, और इसीलिए लोगों ने हम पे प्यार जताया है।
हम्म। हम्म। Shiv Sena is trying to reinvent its image.
No, री इन्वेंट की बात ही नहीं है। एक, एक पक्का हो गया है कि हमारा वोटर बेस बढ़ गया है, हमारा वोटर बेस बढ़ गया है, और हम पे जो ये आरोप लगाया जाता है कि हम, अ, मुस्लिम और दलित वोट के आधारे हम लोकसभा के चुनाव जीते हैं, तो मुझे लगता है कि मैं इंजीनियर हूँ, थोड़े बहुत नंबर्स की मुझे, अ, I like playing around with numbers, reading numbers, analysing them.
Hmm. Hmm.
ये जो सारे वोट्स हैं जिसको हम सेक्युलर वोट्स कहा जाता है इन, इन अ वाइडर ये, ये तो पहले कांग्रेस और NCP को ही मिलते थे, पर फिर भी out of 48 Congress and NCP could never cross 8 और 9 सीट्स।
Hmm.
Shiv Sena और bjp का alliance used to win 41 out of 42 out of 48 seat.
14 and 19.
या अब ये हो गया कि Shiv Sena नाम भी bjp के साथ है, धनुष्य बाण भी उधर है, eknath shinde जी भी वहाँ पर है, NCP और अजीत दादा भी वहाँ पर है।
Hmm. Hmm. Hmm.
288 में से 200 के ऊपर एमएलए आज उनके साथ है, फिर भी out of 48 they could get only 16।
Hmm. Hmm.
And the reason is क्योंकि उद्धव Thackeray ये ब्रांड उनसे अलग हो गया, ये ब्रांड आज कांग्रेस और NCP के साथ आके mva के साथ आ गया, और हम हमारी वोट बैंक यहाँ पर लेकर आए, which is why यहाँ पर वोट कंसोलिडेशन हुआ।
जी, आप उद्धव Thackeray जी का जिक्र कर रहे हैं। मैं आपके जो opponent हैं zeeshan siddique, पिछले दिनों उनका इंटरव्यू कर रहा था, उन्होंने कहा कि वो अलायंस में थे आप लोग उन्हें काम नहीं करने दे रहे थे। अनिल परब ने उन्हें धमकाया कि तेरी वजह से मुझे बंगले से बहुत झाड़ मिली है, क्योंकि तू जीत गया और इस एरिया में मातोश्री आता है, तुझे तो मैं काम नहीं करने दूंगा। उन्होंने ये भी कहा कि बिल्डर लॉबी है जिसकी वजह से उनके पिता की जान गई, ऐसी उनको आशंका है। And in the entire interview उन्होंने कहा aditya Thackeray हों, उद्धव Thackeray हों, अनिल परब हों, इन्होंने हमें काम ही नहीं करने दिया। ऑफिसर्स को कहा जाता था कि zeeshan siddique का कोई काम नहीं करना है, and probably because they wanted to settle you in this constituency.
See, I think, I mean, I don't expect him to make such, uh, childish statements. 2019 में वो shivsena के एमएलए नहीं थे, वो कांग्रेस के एमएलए थे।
हम्म, हम्म,
अनिल परब जी ये shivsena के नेता है, उद्धव Thackeray साहब ये सीएम थे, पर ये shivsena के पार्टी प्रेसिडेंट है।
हम्म। पर सपोर्ट तो कांग्रेस एमएलए का भी था जब वो सीएम बने।
नहीं रहेंगे ना, होने दीजिए ना।
जी।
उन्होंने कांग्रेस नहीं छोड़ी, कांग्रेस ने उनको पार्टी से निकाला।
हम्म,
क्यों निकाला? क्योंकि विधान परिषद और राज्यसभा के इलेक्शन में उन्होंने कांग्रेस के candidate के खिलाफ काम किया।
हम्म,
पिछली लोकसभा चुनाव में उन्होंने वर्षा गायकवाड़ जो ऑफिशियल कांग्रेस की उम्मीदवार थी उनके खिलाफ काम किया।
हम्म,
एंटी पार्टी एक्टिविटीज के लिए उनको कांग्रेस ने एक्सपेल किया।
हम्म।
इसमें shivsena कहाँ से आई?
वो बोल रहे हैं हमारी सुनवाई नहीं होती थी, हम कांग्रेसियों से कहते थे, कहते थे शांत रहो, गठबंधन चलने दो।
नहीं नहीं, देखिए वो तो अभी उनका, वो अभी उनके रीजंस है।
हम्म,
लोग तो यही बता रहे हैं कि आप चुनकर आए कांग्रेस के टिकट पर, आपके पापा ने बीच में ही अजीत दादा का हाथ पकड़ लिया, आपने भी अजीत दादा का हाथ पकड़ लिया, ये तो लोग कह रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
अभी वो उनको अभी उनके पास सुनवाई देने के लिए और कुछ है नहीं, इसीलिए अब ये सब रीज़न बता रहे हैं। बट इसमें से कोई भी रीज़न, मुझे तो जिस पार्टी ने आपको इतना बड़ा किया है, जिस पार्टी ने आपको फ्रॉम नो बडी टू समबडी और रादर सेलिब्रिटी बनाया है, वो पार्टी को डिच करना ये लोगों को अच्छा नहीं लगता।
हम्म। आपने विधान परिषद का जिक्र किया, खबरें चल रही थी कि varun sardesai को भी विधान परिषद में नामांकित किए जाने की तैयारी थी, लेकिन फिर बात बदल गई। Is that true?
नहीं, क्या हुआ कि जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया कि मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स का काम में ज़्यादा देखता था, तो युवा सेना की ओर से because I am the only secretary right now, तो हमने सीनेट जीती 2010 में जीती, 18 में जीती, सामने एबीपी वगैरह सबको हरा के जीती और वापस फिर एक बार जीती।
हम्म, हम्म, हम्म,
जो विधान परिषद की जो ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है उसका मोडस ऑपरेंडी और सीनेट का modus operandi is exactly the same.
हम्म, Hmm,
Because we know how to win the senate elections, जो हमारी टीम थी, जो युवा सेना की जो टीम थी, we did exceptionally well for the graduate constituency elections.
Hmm,
And because I was leading that charge, a lot of people और मीडिया में भी वो बातें चली कि वरुण तुम्हें यहाँ से लड़ना चाहिए।
पार्टी के अंदर भी चली।
पार्टी के अंदर भी चली होंगी, मुझे पता नहीं। बट सवाल ये होता है कि आज मैं एक शिवसैनिक हूँ, मेरी तरह हर एक शिवसैनिक की हमारी दिल की एक ख्वाहिश है कि हमें उद्धव Thackeray साहब को फिर एक बार मुख्यमंत्री बनाना है।
हम्म।
अगर हमें उन्हें मुख्यमंत्री बनाना है तो सीधी सी बात है, ज़्यादा से ज़्यादा एमएलए, ज़्यादा से ज़्यादा विधायक ये हमारे Shiv Sena की जीत के आने चाहिए।
हम्म।
और वो जीत के आने, अगर वो जीत के लाने हैं तो हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में अपना एक अच्छा बंदा हमें खड़ा करना पड़ेगा। और इसीलिए Varun sardesai को विधान परिषद मिल सकती है क्या?
हम्म।
शायद और पाँच छः सालों में मिल भी सकती है, क्योंकि मैं संगठन का काम कर रहा हूँ। संगठन में जो काम करते हैं उन्हें विधान परिषद, राज्यसभा हर एक पार्टी देती है।
हम्म।
लेकिन मेरे से तो सौ गुना ईजियर आदित्य जी Thackeray इनको विधान परिषद या राज्यसभा मिलना है। बट वो मेरे नेता है, उन्होंने 2019 में लड़ने की तैयारी दिखाई, वो लड़े।
हम्म।
तो अगर मेरा नेता लड़ रहा है against all odds, if he is fighting, if he is contesting elections, if he wants to win from the public, why not me?
आपके एक और रिश्तेदार लड़ रहे हैं माहिम से, Amit Thackeray. Your comment sir?
Nothing. I have I have always given him, हाँ, मतलब मैं जानता हूँ, लेकिन I have I have given him my wishes.
बचपन से जानते होंगे।
But see, we have to understand that MNS party was founded around 18 to 19 years ago.
हम्म।
तब से they are a separate unit, they are a separate party with separate leaders, separate following, separate voters, and they have primarily been our opposition since the formation of MNS.
hmm. hmm.
वो कभी हमारे अलायंस में नहीं थे।
हम्म।
सो, हमारे तो ऑपोजिशन है, वहाँ पे आज हमारे candidate है महेश सावंत, ग्रास रूट का आदमी है, तो मैं तो महेश सावंत के लिए जाके प्रचार करूँगा।
हम्म। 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 Varun sardesai इन इल्ज़ामों पर किस तरह से रिएक्ट करते हैं कि he is the gatekeeper of Matoshri, Uddhav Thackeray के क्लोज हैं और जब उद्धव Thackeray मुख्यमंत्री थे तब varun sardesai ही तय किया करते थे किसको एक्सेस मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, कौन सी डील होगी, कौन सी नहीं होगी। इस तरीके की बातें बहुत कही जाती हैं आपके बारे में विरोधियों के द्वारा।
नहीं, क्या है कि देखिए, ये bjp की बहुत पुरानी रणनीति है। कोई भी नया चेहरा राजनीति में अगर उनके विरोध में आगे आता होगा तो उसका स्टार्ट में कैरेक्टर असैसिनेशन कर दो।
हम्म।
मैं अकेला इसको फे-, मैंने अकेले ने फेस नहीं किया है।
हम्म।
महाराष्ट्र में जितने यंग लीडर्स हैं जो bjp के खिलाफ आवाज़ उठाते थे, सबके खिलाफ इन्होंने ऐसी साजिश करके इनका नाम खराब करने की कोशिश की, वो एक भी बार सक्सेसफुल नहीं हो पाए।
हम्म।
आदित्य जी पे बहुत गंदे आरोप लगाने की कोशिश की, रोहित पवार जी पे उन्होंने फाइनेंशियल अलग-अलग आरोप लगाने की कोशिश की, ncp के यूथ के जो स्टेट प्रेसिडेंट थे उन पे पर्सनल लाइफ पे बहुत गंदे गंदे आरोप करने की कोशिश की, कांग्रेस के जो यूथ विंग के, अ, स्टेट प्रेसिडेंट थे उनको जेल में डालने की कोशिश की।
हम्म।
All of these things they have done, उस वो कब वो कभी सक्सेसफुल हो नहीं पाए।
हम्म।
तो देखिए, अगर इसमें वन परसेंट भी कोई भी जो आरोप लगाए गए उसमें अगर रियलिटी होती तो पिछले ढाई साल में तो इनकी शासन थी, इनकी सियासत थी, एक कागज़ तो देते प्रूफ का।
हम्म। हम्म। हम्म।
माइक के सामने आकर ये ऐसा आदमी है, वो ऐसा आदमी है, ये बोलने में क्या मतलब है?
जी। हम्म।
देश में इंटरनेट फ्री है, यूट्यूब में लाइक मिलते हैं सनसनी बातें करके, इसका मतलब वो सच नहीं हो जाती।
हम्म। eknath shinde ने भी यही बात कही एक्सेस की, कि मिल नहीं पाते थे साहिब से, घंटों के इंतजार के बाद कहा जाता था aditya thackeray से मिलके चले जाइए।
देखिए एक ना, देखिए क्या है कि ये जो चीज़ें हैं, यही इसी बात का मुझे बहुत ज़्यादा दुख होता है,
हम्म।
क्योंकि मैं एक ऐसा आदमी हूँ कि भले ही मेरी उम्र कम हो, मैंने ये जो 40 लोग निकल गए इन सबको जब से मैं छोटा था मैंने देखा है।
हम्म।
आज ये, आज ये लोग जब ठीक है मुझ पर बात करते हैं, मैं उम्र से कम हूँ, उन्हें हक है, चाहिए तो बोल सकते हैं, मैं उनको रिटॉर्ट करूँगा। लेकिन जब वो उद्धव Thackeray साहब पे बात करते हैं तब हमें बहुत बुरा लगता है, क्योंकि उद्धव साहब ने ये जब सब आम आदमी थे वहाँ से लेकर इनको खास बनाया है। ये पूरी जर्नी मेरे जैसे बहुत लोगों ने देखी है। जब जब ये लोग उद्धव Thackeray साहब पर उंगली उठाते हैं, मेरी उन सबसे यही विनती है कि कम से कम अपने 20 साल पहले आप किधर थे, आप कौन से घर में रहते थे, आप कैसे हालात में रहते थे, तब तब आप उद्धव Thackeray साहब ने आपके सर पर जब उनके सामने 100-150 लोग थे तब आपको हैंडपिक किया, आपको बड़ा किया, आप पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी, आपको अपॉर्चुनिटीज़ दी, आपको बड़ा करने के बाद अब आप उनके लेवल पे आप आ गए तो आप कहते हो कि ये आदमी ने ये किया वो किया।
हम्म। हम्म।
ये मुझे लगता है महाराष्ट्र को सही नहीं लगा है, महाराष्ट्र को ये अच्छा नहीं लगा है, क्योंकि जैसे मैंने ये जर्नी देखी है वैसे महाराष्ट्र ने भी ये जर्नी देखी है ना।
हम्म।
मैं सिर्फ eknath shinde जी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये सारे 40 लोगों की बात कर रहा हूँ।
पर एक्सेस कंट्रोल की बात, उपलब्धता नहीं थी।
कौन सा एक्सेस? आप कभी वर्षा का और ये सबका सीसीटीवी निकाल के देख लीजिए। He was, he was,
Varsha Maharashtra में मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास का नाम है।
he was, I think उनके पास यूडी मिनिस्ट्री थी, which is I think one of the most important portfolios.
हम्म। जी।
हमारे नंबर 2 के लीडर थे वो।
हम्म।
ऑफ कोर्स वो उनके रोज ऐसे कैसे कोई पार्टी काम कर सकती है क्या? ये किसी को प्रैक्टिकल लगता है क्या? नहीं लगता।
You guys were shocked, surprised जब ये रिबेलियन हुआ, या एंटिसिपेट कर रहे थे आप कि something is?
नहीं, we were, I mean, uh, all of us, all of us knew that this is going to happen.
Hmm.
We could see this coming, and which is also a reason why a lot of people tried to put the blame on me, because मैंने इन सबको रोकने की कोशिश की थी, मैंने और मेरे सारे युवा सेना के टीम पे।
hmm.
और वो अब मीडिया पे भी अगर आप if you go back and rewind तो इन सबके आप स्टेटमेंट्स भी देख लीजिए, वरुण ने हमें रोकने की कोशिश की, उसके टीम ने ये किया वो किया वगैरह वगैरह।
हम्म।
So which is why it is understandable.
हम्म। आप
वो जो विधान परिषद के दिन वो लोग सब, सब जो भाग गए, उस दिन के ऊपर से उनका, उनका, उन सबका मेरे पे बहुत गुस्सा है।
हम्म। हम्म।
मैंने सुना है कि एक पूरा मु-, नई एक कोई प्रोपोगंडा वाली मूवी बनाई है, उसमें एक सीन डाल दिया है, मेरा नाम नहीं लिया है, बट कुछ तो मेरे ऊपर टिप्पणी भी की है।
हम्म। हम्म।
वो इलेक्शन के टाइम इनका ये प्लानिंग था कि हमारे जो candidate है उनको ये हराना चाहते थे, बट हमें भी थोड़ी बहुत चीज़ें समझती है।
हम्म।
हमने उद्धव साहब को बताया कि साहब ऐसे ऐसे काम करेंगे। हमने ऐसी स्ट्रेटेजी लगाई कि हमारे दोनों candidate चुन के आए। इनके बारह लोगों ने हमारे खिलाफ वोटिंग की, bjp के candidate को वोटिंग की, फिर भी इन्हें हमारा कोटा समझ नहीं पाया।
हम्म।
आज तक इनको पता नहीं है हमने कौन सा प्रेफरेंस कोड लगाया था।
हम्म।
यही गुस्सा है।
लोगों ने ये भी कहा कि बाला साहब Thackeray के ज़माने में जब Shiv Sena शुरू हुई थी 66 ऑनवर्ड्स, तो जो रोल परेल और लालबाग के उग्र शिव सैनिक निभाते थे वो रोल अब varun sardesai के लोग निभा रहे हैं। एक एक लाल दस्ता सा है जो बिल्कुल, जिसको लगता है कि हमारे राजनीतिक विरोधियों में हमारे लिए खौफ होना चाहिए।
नहीं, खौफ की बात नहीं है, पर देखिए
क्या आप ऐसा कोई उग्र दस्ता संचालित कर रहे हैं आप?
देखिए क्या है कि मैं इंजीनियर हूँ, मैंने कोलंबिया से पदवी ली है। अब ये सब करते हुए अगर मेरा खून ही शिवसैनिक का है तो कभी तो बाहर आएगा। पार्टी को जो जो ज़रूरत है, संगठन को जो जो ज़रूरत है, वो काम मैं करता हूँ।
और ठोकशाही तो शुरुआत से रही ही है पार्टी के।
ठोकशाही की बात नहीं है, बात हमारे सम्मान की है।
हाँ
कोई आकर मातोश्री में घुसने की बात करेगा तो हम क्या सहन करेंगे?
जी। आप 20 साल पहले का जिक्र कर रहे थे तो मुझे यही ध्यान आया कि यही नारायण राणे 20 साल पहले Shiv Sena के नेता और प्रतिपक्ष के मुखिया हुआ करते थे।
उन उनके भी घर के सामने आंदोलन करने वाला मैं ही आदमी हूँ।
तभी तो मैंने कहा उग्र दस्ते के मुखिया।
तो कैसे है कि
अमरावती जाने वाले भी आप ही थे।
नहीं, अमरावती से वो यहाँ पर आए थे, यहाँ पर उनको हाउस अरेस्ट करने वाले हम थे।
जी।
तो देखिए क्या है कि दोनों बार
हम्म।
चेतावनी उन्होंने दी थी, मैं तो वहाँ पर कहीं फोरफ्रंट में नहीं था।
जी। हम्म।
दोनों बार उन्होंने हमारे पार्टी प्रेसिडेंट, हमारे मातोश्री जिनको हम मंदिर समान जिसको मानते हैं, उसको चेतावनी देने की बात की।
हम्म।
एक ने कहा मातोश्री के अंदर घुस के दिखाएंगे, दूसरे ने तो उद्धव साहब पर वैयक्तिक टिप्पणी की।
हम्म।
इस सब के बाद भी अगर हम चुप बैठे तो क्या मतलब है बड़े बड़े पद लेने का?
हम्म। हम्म। अब जिनकी चर्चा हो रही है उनके बेटे का एक भाषण है आपके ऊपर, ज़रा उस पर आपकी रिएक्शन ले लूँ। उनका कहना है कि ये जो एक आईपीएल में अवैध सट्टेबाजी चलती है उसमें varun sardesai का कट रहता था। आपके प्रतिद्वंदी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप अवैध सट्टेबाजी में धन उगाही करते हैं। नितेश राणे की बात कर रहा हूं मैं।
क्या है देखिए, ये उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली।
जी।
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस लेने के तीन घंटे में मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली।
हम्म।
मैंने उनको बताया कि आप वन परसेंट एक कागज़ दिखाइए, एक कागज़ दिखाइए, एक प्रूफ दिखाइए, वरना मैं आप पे डेफामेशन की नो ये कर दूंगा।
हम्म। हम्म हम्म।
मैंने उनको डेफामेशन की नोटिस भी भेज दी।
क्या स्टेटस है अभी उसका डेफेमेशन का?
नहीं नहीं, मैंने नोटिस भेज दी, उसके बाद में वो तो उन्होंने कभी बात ही नहीं निकाली।
हाँ। हम्म। आप कोर्ट में नहीं ले गए इस मामले को?
नहीं, मैं लेके जा सकता था।
हम्म।
मैंने नोटिस भेजी, नोटिस में मैंने उनको टाइम दिया रिप्लाई करने के लिए, उनका आज तक रिप्लाई नहीं आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज देखिए, मैं यही आपको चीज़ बता रहा हूँ ना, ये जो क्या है, इनका क्या होता है कि कैरेक्टर असैसिनेशन कर दो।
जी। हम्म।
आज हमारी सत्ता नहीं है ढाई साल, केंद्र में तो इनकी सत्ता है पिछले पाँच साल, स्टेट में भी इनकी सत्ता है।
हम्म। जी। हम्म।
मैं तो इनका पॉलिटिकल opponent हूँ।
हम्म।
bjp किस तरीके से अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स के पीछे पड़ती है ये तो हमने देखा है।
हम्म।
ईडी, सीबीआई, आईटी सब लगा देती है।
हम्म।
आपको लगता है इनको मुझ पे प्यार है? अगर इसमें कुछ सच होता तो ये मुझे छोड़ते?
हम्म।
आज तीन साल हो गए, क्या बता पाए?
हम्म।
मैं ऐसी गंदी पर्सनल लेवल पे जाता नहीं, पर ये क्या हो गया कि आज मेरी खुद की family is not in politics.
हम्म।
जब ऐसी बातें आती है तो that is why took a press conference. उसके बाद तो कई आरोप लगा दिए गए, मैं पॉलिटिकली उसका आंसर दे देता हूँ, लेकिन कोई ऐसे वैयक्तिक तौर पे जब कोई बात करता है तभी that was the only time when I decided to defend it.
हम्म। Varun, हम shivsena की शाखा में ये बातचीत रिकॉर्ड कर रहे हैं, ज़रा इसके स्ट्रक्चर के बारे में बताइए, खासतौर पे जो महाराष्ट्र से बाहर के दर्शक हैं, स्टूडेंट हैं पॉलिटिक्स के, क्या स्ट्रक्चर रहता है?
हाँ। हाँ।
सब जगह अनिवार्य रूप से छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति?
नहीं, ये जी जी, ये जो shivsena की शाखा है, लगभग मुंबई में ऐसे 300 के ऊपर ये शाखा है और ये हमारी एक जिसको वार्ड ऑफिस कहते हैं, यहाँ से पूरा shivsena का फंक्शनिंग जब से हिंदू हृदय सम्राट shivsena प्रमुख बाला साहेब Thackeray जी ने पार्टी का फाउंडेशन किया तब से ये हमारे ऑफिस से शाखाएं काम कर रही है।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। ओके।
ये सातों दिन खुली रहती है, रात को एक बजे तक खुली रहती है, एक बजे तक।
अच्छा। एक बजे तक? हाँ।
और यहाँ पर आप कोई भी नागरिक कोई भी मामला लेकर आए, फिर वो पुलिस से जुड़ा हो, वो बीएमसी से जुड़ा हो, वो अस्पताल से जुड़ा हो, हर एक चीज़ हम सॉल्व करते हैं।
और अगर आपके वार्ड में कॉर्पोरेटर हैं तो वो भी यहीं आके बैठते हैं या उनका अलग ऑफिस रहता है?
कॉर्पोरेट नहीं नहीं कॉर्पोरेटर के अलग ऑफिसेस नहीं होते, कॉर्पोरेटर भी यही आके बैठते हैं, शाखा प्रमुख भी यही आकर बैठते हैं।
हाँ। हम्म।
आज मैं पार्टी का सचिव हूँ, मैं आया तो भी यही बैठूंगा, मैं उम्मीदवार हूँ लेकिन यही मेरा ऑफिस है।
हम्म। हम्म।
मैं पार्टी का उम्मीदवार हूँ, मेरा अलग ऑफिस नहीं है। अनिल परब साहब जिनका आपने जिक्र किया, उनका भी यही ऑफिस है।
जी। हम्म।
वो ऊपर उन्होंने एक केबिन ली है, वो वहाँ पर बैठते हैं और मीटिंग्स यहाँ आकर लेते हैं। हमारी हर एक इसमें नहीं रिकॉर्ड मतलब है ना, ये हमारा ये बुक होता है, ये बुक में एवरी डे कौन आया कौन, हाँ ये ये पहले के शाखा प्रमुख है, अब हमने एक नए लड़के को यहाँ पर दिया है, दीपक जी भी अभी भी हमारे साथ ही है।
रिकॉर्ड वगैरह कैसे मेंटेन करते हैं कि कौन? ये दीपक सालवी प्रमुख हैं। जी। हम्म।
और यहाँ पे एवरी डे अटेंडेंस लगती है, इसमें आप डेट देख सकते हो कौन आया कौन नहीं।
हम्म।
एवरी सिंगल डे आप देखोगे यहाँ पे अटेंडेंस है।
हम्म।
और ये बाकी आप देखिए administratively I think Shiv Sena is the strongest party.
Okay.
यहाँ पे भी आपने देखा तो हम वांद्रे पूर्व में है तो वांद्रे पूर्व का मैप है, मेरी रोज़ की जो प्रचार फेरी है उसका रूट लगाया गया है, आ, सारा हमारा प्रचार ये हमारे वोटिंग लिस्ट है, तो ये तो ऑफ कोर्स सॉफ्ट कॉपीज़ तो है ही, और ये सब हमारा प्रचार का साहित्य है।
हम्म। हम्म। हम्म।
This is how we operate and this is how Shiv Sena operates.
और जो आप युवा सेना जिसके सेक्रेटरी, वो भी यहीं से ऑपरेट करती है?
जी, मैं तो जब because I was the secretary, तो मैं पिछले आठ साल में shivsena भवन जो हमारा हेडक्वार्टर है, which is like the corporate headquarter, तो I used to sit there.
अभी चुनाव लड़ रहा हूँ करके मेरा फंक्शनिंग यहाँ से है, बट बाकी जो सारे पार्टी सेक्रेटरीज हैं वो शिवसेना भवन में बैठते हैं।
इंटरेस्टिंग। आप शिवसेना उद्धव बाला साहब Thackeray के बांद्रा ईस्ट के, इट्स बांद्रा, बांद्रा और वांद्रे, Marathi में वांद्रे है
It's Vandre, it is Vandre, Vandre है और असेंबली का नाम भी इलेक्शन कमीशन के हिसाब से वांद्रे पूर्व ही है।
और ये जगह भी बांद्रे है, वांद्रे।
वांद्रे, वांद्रे वो।
ये सब ससुर अंग्रेजी वाले बांद्रा हैं तो वांद्रे बोलना चाहिए। तो आप वांद्रे पूर्व के शिवसेना उद्धव बाला साहब Thackeray पार्टी के प्रत्याशी varun sardesai को सुन रहे थे। आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको चुनाव के लिए। और अब आपकी बारी है, शुभकामनाएं आप प्रेषित करते रहिए, लेकिन उससे भी ज़रूरी है फीडबैक देते रहिए अपने नेताओं के बारे में, पार्टियों के बारे में और lallantop की चुनाव यात्रा के बारे में भी। शुक्रिया।